विनम्रता से जन्मत को स्विकार करते हैं। इस बार जनता ने किसी एक दल को पूर्ण बहुमत नहीं दिया। खास कर सत्तादारी दल बाजपा ने एक व्यक्ति एक चेहरे के नाम पर वोट मांगा। अब ये स्पस्ट हो गया है कि ये मैंडेट मोधी जी के खिलाब गया है। ये उनकी राजनाइतिक और नाइतिक हार है। जो व्यक्ति बार बार अपने नाम से ही हर जगे ओट मांगते थे। उनकी ये बहुत बड़ी हार है और नाइतिक द्रस्टी से ये तो उनको बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। आप जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी और हमारे इंडिया गटबंदन से बहुत प्रतिकूल माहुल में चुनाओ लड़ा। सरकारी मशनरी ने कदम कदम पर अवरोध डाला। बैंक खाते सीज करने से लेकर तमाम नेताओं के खिलाब अभियान चलाया। फिर भी सुरू से आखिर तक कॉंग्रेस पार्टी का कैम्पेन सकारात्मक था, पॉजिटिव था। हमने महंगाई, बेरोजगारी, किसानों और मजदुरों की बधाली और समिदान संस्ताओं के अतुरूप्यों जैसे विश्यों को केंद्री मुद्दा बनाकर हम जन्ता के सामने गए थे। इन मुद्दों पर बड़ी संख्या में लोग हम से जुड़े, हमारा समर्तन किया, प्रदान मंत्री ने जिस तरह का कैम्पेन किया, वो इत्यास में लंबे समय तक याद रखा जाएगा। कॉंग्रेस के घोशना पत्र के बारे में मोदी जी ने जो जूट फैलाया, जन्ता ने उसे समझ लिया। मैं इस मोके पर कहिना चाहूंगा कि स्री राहूल गांधी जी की दोनों यातराे, भारत जोडों यातरा और भारत जोडों न्याई यातरा के दवरान लाखों करडों लोकों को मिला, लोकों की समश्याओं को सुनना और आगे चल कर उन समश्यों का हल डूनना हमारे कैंपेन का आधार बना हमने इसी को पांच नयाय और पच्चीस गैरेंटी का नाम दिया और इसी के आधार पर हमने गैरेंटी कार्ड बनाया हमारे कारिकरता उसे लेकर घरगर पहुंचे और लोकों को संपर्क करे इसके अलावा जो एक महत्मून बात है वो भाजपा नेतरत की अहंकार की वज़े से हुई उन्होंने धीरे धीरे सारे समिधानिक संस्ताओं के उपर गैर कानूनी तरीके से कबजा करने की कोशिश की फिर इनका उपयोग विरोधी दल के खिलाब करने लगे जो दब गया उसे दबा के अपने तरफ लिया जो नहीं दबे उसकी पाटी को तोड़ दिया नहीं तो फिर जेल में डाल दिया लोकों को ये विश्वास हो गया था कि मोदी जी को एक मोका और मिला तो अगला हमला समिधान पर सीधा होगा और लोकतंतर पर होगा इसलिए लोकों को इसके प्रमाण नए संसत सत्र के साथ ही दिखेंगे खुशी इस बात की है कि भाजुपा इस सेडेंतर में अब सपल नहीं हो पाएगी मैं इस अउसर पर सीपीपी चेरपर्शन स्रीमती सुन्या गांधी जी हमारे लोकप्रियनिता रहूल गांधी जी प्रियांका गांधी जी का विशेश महीं दन्यवाद करना चाहता हूँ और इनों ने दिन रात बराबरी से पूरे देश में कैमपेंड किया और हमें एक मजबूत स्थिती में पहुचाने के लिए भारी मदद इनों ने की और मैं ये कहूंगा कि इनके वज़े से हमको बहुत बड़ा प्रोजसान देश में मिला और आज ये इस्तिती जो बनी है उनके वज़े से बनी और हमारे करडो कारिकरता जो है देश में उन्हों ने भी हमारा साथ दिया इसलिए मैं बहुत बहुत उनको धन्यवाद देता हूँ आखिर मैं इंडिया गटबंदन के अपने सभी सातियों और सुपचिंतकों का धन्यवाद करता हूँ सभी एक साथ मिलकर एक स्वर में रहे सभी ने मिलकर परचार किया और एक दूसरे की मदद की हमारे हजारों लाखों कारिकरताओं ने अच्छे तालमेल के साथ काम किया आप सभी का धन्यवाद अभी हमारी लड़ाई अंजाम तक नहीं पहुंची है हम सब को आने वाले दिनों में इसी तरह लोगों के अधिकारों के लिए समीदान की रक्षा के लिए लोगतंतर के बचाओ के लिए देश की तरक्षी के लिए सीमाओं पर सुरक्षा के लिए लड़ते रहना चाहेंगे हमेशु निश्चित करना होगा की संसद सुचारू रूप से चले विपक्ष के मुद्दों को प्रात्मिक्ता मिले संसद में उन पर भैस हो आने वाले दिन महत्पूर्ण होंगे हम आप से बात करेंगे जब कभी भी मोका मिले आप सभी को मेरा धन्यवाद और आपका साथ भी हमको रहा और हमने चुनाओं में भी जहाँ जहाँ हमको जितना हो सकता है वो साथ आपने दिया इसलिए आप सभी को भी मुझे धन्यवाद करता हूँ और सभी को नमस्कार दे। उसी लेवल तक मदद की देखिए ये चुनाओ इंडिया गटबंदन और कॉंग्रिस पार्टी सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाओ हम पीजेपी एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्नन्स का स्ट्रक्चर है इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब, आधी जुडिशरी इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्ताओं को, इन सब इंस्टिटूशन्स को नरेंद्र मोदी जी ने और अमिट शा जी ने कैप्चर करा, धमकाया, डराया फ्रेस की तो मैं बात करता रहता हूँ, आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुल के किया, काफी लोगों ने छुप के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालुम है लड़ाई समविधान को बचाने की थी Constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊँ तो मेरे माइंड में था पहले से जब इन्होंने हमारा bank account cancel किया जब Chief Ministers को जेल में डाला पार्टियां तोरी मेरे माइंड में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गड़बंदन के पार्टनर से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीजें की सबसे पहले हमने इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गड़बंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजिन दे दिया है प्रो पूर विजिन, प्रो प्रडक्शन विजिन हिंदुस्तान को इंडिया गडबंधन ने सार्फ दे दिया है यह जो हमारा पर्फॉर्मन्स हुआ है इंडिया गडबंधन का पर्फॉर्मन्स हुआ है इसके पीछे Constitution जो Reservation पर BJP ने आकरमन किया गरीबी, अदानी जी के आपने Stalks तो देखे होंगे, देखें, देखें हैं उस Stalks उनके तो बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है, जनता अदानी जी को मोदी जी से directly कोरेलेट कर रही है मोदी जी की हार होती है, स्टॉक मार्केट कहता है भही हम मोदी जी गए तो अदानी जी गए, मतलब डाइरेक्ट रिलेशन्शिप है, करॉप्शन की रिलेशन्शिप है, और देश ने नरेंद्र मोदी जी को साफ कह दिया है, कि हम आपको नहीं चाहते हैं, and this is the main thing that this election has said, the country has unanimously and clearly stated, we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. beverage to be involved in the running of this country, we do not like the way they have run this country, we do not appreciate the way they have attacked the constitution, we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years, So that is a huge message to Mr. Rajendra Modi. I'd like to thank everybody who has participated in this election. I am extremely proud of the people of India. I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the Constitution. And in the end, I will tell you that the work of this is the most poor people of Hindustan. The most poor people have done it. They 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 have done it. This Constitution has done it. This Constitution has done it. This Constitution has done it. Many people have not done it. They have been hidden. But the most poor people of Hindustan, the most poor people have been standing. And they have saved this Constitution. I would like to thank them. I would like to say that the Congress Party is standing with you. जो हमने आपको वायदे किये थे. हम वो वायदे आपके लिए पूरे करेंगे. जाती जन्गरना, महलक्षमी, यह हमारे वायदे हैं. धन्यवाद. जिए मारे दूबारा. शुक्रिया राहूल जी. अभी तीन चास स्वाल हम लेंगे. एक मिनिट, एक मिनिट शांत हो जाइकपीज़ी. शांत हो जाई है प्स छांत हो जाई है एक मिनुला हो जाई है एक मिनट शांत हो जाई है एक मिनिट खरके जी और रहुल जी आपका चार पांच सवार लेंगे संजीव जी एक मिनिट एक एक करके चिला ये का मद प्लीज चिला ये का मद Zaalaji, although the NDA has emerged as you know they are getting the majority but some of it's partners have been your partners in the past including the TDP and JDU so have you decided to sit in the opposition or there are chances of government formation by the end by the India government कर देस् trareme के आढई रार इत्वे कर देस पारें टिस्टों स surge मुत की बार इसरे आज टर्री इब चारें करकिया देन इन आट गार्तमनों कि वे नजियर सुन्वा कि एल्यंग ड्यंगी हॅज जयासिका और शौंडाप्टन सक्रान인데요 प्रिये सरो आप यह यह दो इस है उनको किसे उनको आगे उनका भनाने के लिए आगे आप आएंगे वह बोही वही सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो श्मार डिसाइड ही इंडिया गडबदन की मीटिन रही है कल हमारा लाइन्स डिसाइड करेगा बड़ी फाइन लाइन है तो जो इंडिया गटबंदन डिसाइड करेगा उस पे हम एक्शन लेंगे सर खरगे साब आपसे पूछना चाहते थे कि यहाँ पे बीजेपी में जश्न हो रहा है और उनके साब से एंडिये को मिजॉरिटी मार्क से उपर मिला है तो एंडिये सरकार बना रही है तो यहाँ पर क्या आपको लगता है कि आपने का नैतिक अधार पर प्रधार मंती नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखेंगे सारे स्टैटिजी अगर यही मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी जराम जी जराम जी जराम जी खरके साब ने का कि हम जनादेश को सुईकार करते हैं जनादेश इंडिया गटबंधन के लिए क्या है विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए और आप दोनों सीटों से जीते हैं बढ़ाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नइ भूत मोइन दुनों सीटों से जीता हूँ और राईबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौनसी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूं बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ावा है अब सव कहा कड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मेंडेट आया था तो पार्टी के अंदर दो राय थी एक हम विपक्ष में रहें पार्टी मजबूत करें आप सरकार के साथ जाए 2009 में 2009 में तो क्या बात करें 2009 में दोबारा जब वहुमत मिला था तब एक राय थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें अब मैं पूछ रहा हूँ कॉंग्रेस के अध्याक्ष मलिकार जुन खड़के ने यह बयान दिया है कई नए सेयोगी मिलने वाले हैं यानि कि इंडिया गटबंदर की कल जो बैठक होनी है ये बैठक काफी महत्पूर है कई नए सेयोगी मिलने वाले हैं ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे है मलिकार जुन खड़के का बहुत बड़ा बयान यहाँ पर सामने आया है तो यहाँ पर मलिकार जुन खड़के ने यह बयान दिया है यानि कि कल जो इंडिया गटबंदर की बैठक होगी उसमें अब ये तै होगा क्या आगे क्या करना है बीजेपी ने कहा था देखिये बीजेपी बीजेपी लोगों को रिस्पेक्ट नहीं करती है तमीज से बात नहीं करती है मगर किशोरी लाल शर्मा जी जो है वो चालिस साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे है और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजेपी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड व्यक्ति है और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो पिये हैं, स्टनों हैं ये बिल्कुल गलत है, ये ओफिंसिव है, ये नहीं कहना चाहिए राहुल राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूज निशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ, देखिए यूपी यूपी की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे जादा पुलिटिकल विजडम मतलब आप